We, the people of India, हम हैं आखरी उमीद जैसे emergency के समय में लोगों ने भारी संख्या में अपनी आवाज उठाई थी और उसके बाद जो elections होई उसमें इंदरा गांधी को हरा दिया था उसी जजबे से आज देश की जनता को इस undeclared emergency के खिलाफ आवाज उठाने की जरूरत है अगर आप भारत माता की जै कहते हो तो भारत माता को बचाने के लिए तयार भी रहो अगर गांधी जी भगत सिंग नेता जी बोस की रिस्पेक्ट करते हो तो उनके जैसा जजबा भी लेकर आओ जो आजादी उन्होंने अपना खून पसीना बहा कर दिलवाई है उस आजादी की रक्षा करना इंडियन डिमोकरिसी को बचाना हमारा धर्म है इस वीडियो को देखने वाला हर एक इंसान अपसे अपने आपको लोकतंतर का रक्षक समझें ये जिम्मेदारी अब हम सब की है स्टेप वन अपनी आवाज उठाईए एक एक आवाज से फरक पढ़ता है अगर आप अपनी आवाज नहीं उठा सकते तो इस वीडियो को सो लोगों को फॉर्वर्ड कीजिए वाटसैप ग्रूप्स पर इंडिविज्वली फेस्बुक पर ट्विटर पर इंस्टाग्राम पर हमारा मिशन है इस खबर को देश के कोने कोने तक पहुचाना देश के हर एक वोटर तक पहुचाना स्टेप टू वोट करना मत भूलिये इस पार कोई एक्सक्यूज नहीं चलेगा क्योंकि एक एक वोट से फरक पड़ता है चेक कीजिए आपकी कॉन्सिटुएंसी में कब है वोटिंग अगर आप देश के बाहर होंगे तो आ जाएए वोट करने क्योंकि इस बार सब कुछ दाव पर है इस लिंक पर जाएए ये लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चेक करने के लिए कि आप वोटिंग के लिए अल्रेडी रजिस्टर्ड है या नहीं अगर आपका नाम इ लोगों को कन्विंस कीजिए अपने दोस्तों को बताईए अपने मोहले में लोगों को कन्विंस कीजिए जिस दुकांदार के पास जाकर आप रोसबजी खरीते हैं जिस धोबी से कपड़े प्रेस करवाते हैं जो हाउस हेलपर आपके घर में आते हैं कितने लोगों को आप ठान लेक की अगले 20 दिन तक मैं रोज 5 लोगों को जाकर इसके बारे में बताऊंगा, उसी से ही काम बन जाएगा, हमें 1 करोड से ज्यादा लोग हैं इस YouTube चैनल से जुड़े हुए, एक इंसान को सिरफ 100 लोगों को रीच आउट करना है और इस तरीके से हम देश के कोने कोने सारे 100 करोड eligible voters को रीच आउट कर सकते हैं और step 4 ये सब करना है खुशी से हसते हुए और प्यार फैलाते हुए, जोर से हसना ताकि आपकी हसी, ताना शाह के एहंकार को डुबा दे, प्यार का दरिया बहाना है जिससे नफरत और अविश्वास का सब कीचट हट जाए, तो इ कल आप जिन्दाबाद, जैहिंद